आज मैं आपको इस वीडियो में कैलकुलेटर को ऑपरेट करने के बहुत सारे तरीके बताने वाला हूं और कुछ ऐसी बटन्स का यूज करके बताने वाला हूं जो नॉर्मली अपन लोग पता नहीं रहती है तो दोस्तों जैसा कि आप नॉर्मली जानते हैं यह नंबर से एंड यह प्लस माइनस यह सब करना आपको आता है लेकिन आपको इसके अलावा जो यह जी टी एम यू प्लस माइनस स्क्वार रूट एंड यह सब चीजे में बताने वाला हूं और इसके अगले वीडियो में मैं यह बताने वाला हूं इस कॉलम में कि MRC M-M-plus का यूस क्या है तो दोस्तों इस वीडियो में हम से इस वाली कॉलम के सारे बटन के फंक्शन पढ़ेंगे देखेंगे तो दोस्तों पहले तो यह कर और यह दूबर के भी देख लिते हैं यह करेक्ट जिसे हम कुछ लिखते हैं कुछ भी तो इसको करेक्ट करना हो तो करेक्ट कर सकते हैं और अगर कुछ 40 प्लस 5 प्लस 6 प्लस 3 टोटल 56 है अगर उसको चेक करना चाहे कि क्या-क्या प्लस किया है तो हम चेक के माधिया हमसे कर सकते हैं अभी तक हमने जो जो किया है वो सारी चीज़े यहां पर दिखाने लगेगा सबसे पहले हमारा बटन है जीटी इसका फॉल फॉर्म है ग्रैंट टोटल तो इसका यूज में बताऊंगो आपको जैसे कि हम कभी भी कुछ कैल्कुलीशन करते हैं जैसे कि 10 x 3, 50 x 2, 50 x 1 सो देख सकते हैं कि हमने कुल 3-4 कैल्कुलीशन की अब हमें जो 3-4 कैल्कुलीशन की है उसका टोटल पता करना हो कि उसका टोटल एंग्रिगेट कितना आएगा तो हम सिंपली एक बटन प्रेस करेंगे वह है जीटी जैसी जीटी प्रेस करेंगे ये देखी 180 आगया अभी तक हमने चूबी इंटू किया यह कुछ भी किया उसका ग्रैंड टोटल सारे वैल्यू की मिला की वैल्यू आई है 180 ये ग्रैंड टोटल की बटन से हम समझ सकते है और दोस्तों अब नेक्स्ट में बताने वालों M.U. M.U होता है मारकप बैल्यू तो ये जनरली बिजनेस टर्म्स में यूज किया जाता है बिजनेस में कॉस्ट एंड जब डिसकाउंट दीते हैं उस टाइम ये मारकप बैल्यू डिसाइट की जाती है तो ये थोड़ी बड़ी चीज है तो मैं आगे समझाओंगा जाम तेन आता है प्लस माइनस हम अपने कभी भी कुछ लगते हैं जैसे 120 लिखां और आप मुझे बता है से मेरे को माइनस 120 लिखना है तो मैं simply ये बटन दबाऊंगा तो मैंस हो जायागा तो दोस्तों आप हम जो next चीज़ देखने वाले हैं वो है square root अगर हमें किसी भी चीज़ का square root पता गरना हो तो हम directly पता कर सकते जैसे मुझे करना है 9 का तो 9 और सीधे हम square root दबा देंगे तो ये देखे 3 आ गया फिर अगर मुझे 625 का पता करना है तो square root दबा दूँगा मैं 25 आ गया फिर अगर मुझे 121 का भी पता करना है तो मैं सीधे square root दबा दूँगा तो ये 11 आ गया सो आप देख सकते हैं स्क्वाइर रूट हम बड़े ही असानी से निकाल सकते हैं इस बटन की फंक्शन के द्वारा सो दोस्तों नेक्स्ट हमारा है सीई का फुल फॉम पहले समझ लेते हैं इसका मतलब है क्लियर एंट्री अगर आप से गलती से कुछ गलत लिखा गया है जैसे कि में लिखता हूँ 10 प्लस 20 और गलती से मैंने 10 प्लस 20 के लिए 200 लिख दिआ तो मैं सीधे यहांपे क्लियर रख दबाऊंगा और जो मेरे को 10 प्लस 20 करना था अब मैं सीधे प्लस 20 कर दूंगा तो यह देखी मेरे वैल्यू 30 ही आएगी तो यहां पर क्लियर एंट्री का मतलब यह है अगर कुछ गलत हो जाए तो हम उसको सही कर सकते हैं बिना वापस से ओन अकाउंट तबाद तो काई यह तो आज मैंने बात करी इस कॉलम के बाद के बारे में और चेक और करेट के बारे में और नॉर्मली बाकी बटन्स आपको आती है मैं मैं अपने निक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तो जो मेरा अगला वीडियो है उसकी मेरा लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है आप वहां से भी जा सकते हैं मैं चार के बताऊंगा और दोस्तो अगर आपको यह वीडियो पसंद करें और प्लीज प्लीज सब्सक्राइब सो देट मेरा नया वीडियो जब भी आता है तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा थैंक्यू गाईज